हेलो फ्रेंड्स, आपका निकितास किचन में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दाल तड़का की रेसिपी। hotel style dal tadka लेकर आई हूँ। इस तरह से आप दाल तड़का बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बनता है। आप रोटी और चावल के साथ में भी दाल तड़का को सर्व कर सकते हैं। गर्मा गर्म फुलकों के साथ दाल तड़का बहुत ही बढ़िया लगता है। और उसी के साथ लेकर आई हूँ खिला खिला जीरा राइस। जीरा राइस बनाना बहुत ही आसान है। आप किसी भी राइस से इस तरह से जीरा राइस बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। दाल तड़का बनाने के लिए मैंने ली है एक कटोरी इतनी अरहर की दाल, यानी तुअर की दाल, और उसी के साथ ली है आधा कटोरी इतनी मसूर की दाल। मसूर के दाल से क्या होता है, दाल तड़के का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो हमें आधा कटोरी लेना है, यानी एक कटोरी तुअर की दाल और आधा कटोरी मसूर की दाल। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी, और पानी डालकर हमें इसे एक से दो पानी से अच्छे से साफ़ धो लेना है। जितनी हमने दाल ली है उसके तीन गुना हमें पानी लेना है। तो डेढ़ कटोरी हमने कुल मिला के दाल ली थी, तो हम साढ़े चार कटोरी इसमें पानी ऐड करते हैं। दाल को बॉईल करते समय हमें इसमें ऐड करना है एक छोटा कटा हुआ टमाटर। अच्छा रेड कलर का हमें टमाटर लेना है और एक छोटा कटा हुआ टमाटर इसमें ऐड करना है। ज़्यादा बड़ा टमाटर नहीं ऐड करना है, छोटा कटा हुआ प्याज। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक हरी मिर्च को। इस तरह से हम हरी मिर्च, टमाटर और प्याज को ऐड कर कर दाल को बॉईल करते हैं ना, तो दाल का फ्लेवर अच्छा निकल कर आता है। और कलर के लिए मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतनी हल्दी, एक चम्मच इसमें ऐड कर रही हूँ तेल, जिससे दाल में सौंधी सी खुशबू आए। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हींग। तो इस समय मैं हींग ऐड कर रही हूँ, अगर आप चाहो तो दाल को तड़का देने के समय भी हींग ऐड कर सकते हैं। तो कुकर की हमें चार विसल निकाल लेने हैं। चार विसल में दाल अच्छे से गलकर रेडी हो जाती है। तो देखिए दाल बनकर रेडी है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें ऐड करना है एक गिलास पानी। तो पानी मैंने गर्म पानी इसमें ऐड किया है, जिससे दाल का फ्लेवर कम ना हो। एक बात का हमें ध्यान रखना है, पानी डालने से पहले दाल को नहीं हिलाना है, पानी डालने के बाद ही हिलाना है, नहीं तो दाल ज़्यादा मैश हो सकती है। तो चलिए दाल को तड़का देते हैं। दाल को तड़का देने के लिए हमने दो बड़े चम्मच तेल को गरम कर लिया है। आप चाहो तो बटर या घी ले सकते हैं। और उसी के साथ मैंने आधा चम्मच इतना जीरा डाला है। जीरा जब फूट जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है दो सूखी मिर्च, और सूखी मिर्च को भी हम अच्छे से चला लेते हैं। और साथ ही इसमें ऐड करते हैं एक छोटा कटा हुआ प्याज। तो देखिए इस समय हम इसमें टमाटर नहीं ऐड कर रहे हैं, क्योंकि इस समय अगर आप टमाटर ऐड कर दोगे तो ये दाल इतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो देखिए प्याज को हम अच्छा हल्का कलर आने तक भूनते हैं।
और जब प्याज पे हल्का कलर आ जाए ना, उस समय हमें इसमें ऐड करना है अदरक लहसुन। तो अदरक लहसुन मैंने कूट कर लिया है, आप चाहो तो इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसे हम चला लेते हैं। इस समय हमें इसे ज़्यादा भूनना नहीं है। तो इस समय हमने गैस की फ्लेम लो रखी है और लो फ्लेम पर इसे चलाया है। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूखे मसाले, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच। तो अच्छा कलर आना, आने वाला लाल मिर्च पाउडर हमें ऐड करना है। आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, क्योंकि हमने दाल में भी हल्दी ऐड की है। तो देखिए इसे हम चला लेते हैं। इस समय हमें गैस की फ्लेम लो ही रखना है और उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है कटा हुआ हरा धनिया। और कटा हुआ हरा धनिया ऐड करने के बाद इसे हमें ज़्यादा चलाना नहीं है, यानी हरा धनिया का फ्रेशनेस इसमें बना रहे, इतना हमें ध्यान रखना है। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दाल को। तो देखिए अब हमें क्या करना है, इसमें स्वादानुसार नमक ऐड करना है। एक चम्मच के करीब मैं नमक ऐड कर रही हूँ और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी, जिससे इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच इतना गरम मसाला। इस दाल तड़का में डबल तड़का देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका इसी से फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। दाल में सही से टेस्ट आने के लिए दाल को बहुत ज़्यादा देर तक पकाया जाता है मसालों के अंदर। तो अब हमें क्या करना है, तड़का देने के बाद दाल को पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ना है, जिससे दाल अच्छे से बॉईल हो जाए और इसमें सही से सभी फ्लेवर निकल कर आ जाए। और दाल जब अच्छे से बॉईल हो जाती है ना, उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है आमचूर पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ देसी घी। आप चाहो तो इसमें बटर भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए दाल तड़का हमारा बनकर रेडी है। जीरा राइस बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप इतना चावल। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। मैंने पुलाव बनाने के लिए जो चावल यूज़ होता है वही चावल को लिया है। तो अब हमें क्या करना है, चावल में पानी डालकर चावल को अच्छे से धो लेना है। एक से दो पानी से मैं इसे अच्छे से वॉश कर रही हूँ। इस तरह से जीरा राइस बनाने के लिए हमें पहले से चावल को भिगो के रखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो चावल को हमने धोकर रेडी कर लिया है। तो जीरा राइस बनाने के लिए मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच इतना घी। आप चाहो तो तेल से भी जीरा राइस बना सकते हैं। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जीरा आधा चम्मच और फ्लेवर के लिए ऐड कर रही हूँ एक तेज़पत्ता और एक बड़ी इलायची।
तो देखिए, जब जीरा फूट जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है चावल को। तो एक बात का हमें ध्यान रखना है, जीरे का ज़्यादा डार्क कलर नहीं आना चाहिए। अगर जीरे का डार्क कलर आ जाता है तो चावल का भी कलर इतना अच्छा नहीं आता है और फ्लेवर भी इतना बढ़िया नहीं लगता है। तो देखिए, अब हमें चावल को इसमें भूनना है। एक से दो मिनट के लिए हम भून लेते हैं, जिससे चावल का पानी कम हो जाता है। और इस तरह से जब जीरा राइस बनाते समय हम चावल को भून कर जीरा राइस बनाते हैं तो उसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है, जीरा राइस खिला खिला बनता है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो कप इतना पानी। एक कप हमने राइस लिया था तो हमें दो कप इतना इसमें पानी ऐड करना होगा। इस जीरा राइस को हम पैन में बना रहे हैं, इसीलिए हमें एक कप चावल को दो कप इतना पानी ऐड करना होता है। और अगर आप कुकर में जीरा राइस बना रहे हो तो आपको एक कप चावल के लिए पौने दो कप इतना पानी ऐड करना होगा, यानी कुकर में जीरा राइस के लिए कम पानी लगता है। तो देखिए, इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतना नमक। और जब पानी में अच्छे से बॉईल लेकर आ जाता है ना, उस समय हमें क्या करना है, इसे ढककर पकने छोड़ देना है। पाँच मिनट के लिए मैं छोड़ रही हूँ। और जब तक इसमें का पानी सूख जाता है तब तक हमें इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो देखिए, चावल का पानी सूखते नज़र आ रहा है। हम नीचे से एक बार चेक कर लेते हैं। आपको नीचे से हल्का सा पानी नज़र आ रहा होगा। हल्का सा बोले तो पूरा सूख ही गया है, पर हल्का सा दिख रहा है, बबल्स आ रहे हैं, इतना हमें इसे रखना है। और जब इस तरह से हो जाता है ना, तब हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम ऑफ कर लेना है, यानी गैस बंद कर देना है और लीड लगाकर इसे पाँच मिनट के लिए साइड में छोड़ देना है, जिससे जीरा राइस अच्छे से कुक हो जाते हैं। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कटा हुआ हरा धनिया, जिससे ये बहुत अच्छा लगता है और फ्लेवर भी अच्छा छोड़ता है। तो देखिए कितने खिले खिले जीरा राइस बनकर रेडी हो चुके हैं। तो जीरा राइस और दाल फ्राई बनाना कितना आसान था ना, तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इस तरह से अगर कुछ अच्छा खाने का मन हो तो हम इस तरह से जीरा राइस और दाल फ्राई बनाकर खा सकते हैं। और अगर आप चाहो तो इसमें गर्मा गर्म फुलकों के साथ में भी आप इस दाल को सर्व कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। तो देखिए दाल का टेक्सचर कितना बढ़िया है। इसी तरह से हमें दाल रखना है। अगर दाल ज़्यादा ठीक हो जाती है तो दाल फ्राई खाने में इतनी अच्छी नहीं लगती है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है और और भी रेसिपी देखने का मन हो तो प्लीज़ रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलेंगी सबसे पहले।